खबर देखनी से पहले इस चनल को सब्सक्राइब करें एंप यह जो बजेक्ट आया है उसके अंदर हमने इपकाइट सेटमेंट वडा इसमें लिखा कि अभी का बजेट आया है वो फेल हो गया है अगर आप देखोगे तो देरी नो प्रोविजन और प्रोप्रेटरी कॉंसर्ण एंड पार्टनर्शिप फॉंट तो गो इन्टो आई बीसी रूट जो भी आई बीसी रूट अवेलेबल है वो खाली कॉर्परेट सेक्टर का उवेलेबल है तो MSME सेक्टर जो च्शायटरी है या पार्टनर्शिप से उनके लिए आई बीसी रेजोलीशन प्लाटफॉर्म है वह इनके लिए अवेलेबल में और हम फ्यूंत दोलर की बात करते हैं फाइट्रीलियन की बात करते हैं तो 5 billion economy में आपको employment generation is equally important, today India is facing lot of problem unemployment, highest rate of unemployment is 8% today, which is highest forever, तो उसके लिए आप क्या कर रहे हैं, आप बोल रहे हैं, आप स्टार्ट अप इंडिया, new इंडिया, make in इंडिया, लेकिन यह तो सारे new venture है, जो existing venture है, वो रोज बन पढ़ते जा रहे हैं, उनको बचाने के लिए क्या है, for example, take jet air rates, 20,000 employees वहाँ पे काम करते हैं, जेट एर बन करने के बाद, बैंकों के coercive तरीके से, 20,000 लोग रास्ते पे आ गए, वही कंडिशन, किंग फिशर की, आप company क्यों बन कर रहे हूं, आप venture क्यों बन कर रहे हूं, आप venture को जिन्दा रखो, promoters बन लो न, और वहाँ आप IBC के जरिए करने का प्रास कर रहे हैं, यह focus नहीं है कि इसको company को जिन्दा रखना, focus यह है कि recovery, employment बचाना यह focus नहीं है, focal bank को की recovery, मैं बोलता हूं, अगर सारी बैंक, सारी प्रापर्टी बेचने के लिए रास्ते पे आ जाएगी, तो खरीदी करने वाला है कौन, तो economy में यह budget और the entire finance system is lacking the vision, how to solve the existing NPA problems. इसके लाबा और एक चीज़ जाना चाहूंगा, जो भी bank से fund लेते हैं, नहीं नहीं companies, तो कहीं सारी companies, बहुत, मुझे लगता है कि 60% companies fraud होती हैं उसमें से, employees को hire करती है, then खुद को दिखाती है कि हम bankrupt हो गया, तो government को भी उसका बहुत जादा नुक्सान होता है, तो उस बात में सोचना चाहिए था आपको लगता है? आईसे लोगों को जो fraud promoters है, उनके उपर आप जरूर action लीजिए, उनको individually separate कीजिए, लेकिन उन्होंने जो venture खड़ा किया है, जो production setup उन्होंने खड़ा किया है, उसको आप scrap में क्यों convert करते हो? वही production setup अगर आज नया बनाना है, तो उन्होंने जितने में खड़ा किया, उससे ज़्यादा पैसा लगता है, उसके सिवा वही production setup खड़ा करने के लिए आपको जस्टेशन टाइम है, यह जस्टेशन प्राइम में देश की productivity घट जाती है, जिप GDP पर असर होता है, तो यह का आप काउं साम यह एकोनामी के दुष्टी से गलत है, आपको लगते हैं कि गॉवर्मेंट को भी कही नहीं लॉस है, इस तरह का budget जो उन्होंने अनौन्स किया है, हलांकि जो पार्टनर से आप बात कर रहे हैं, उनको तो लॉस है, लेकिन गॉवर्मेंट को भी लॉस है, क्य जो मेंटालिटी है, उस मेंटालिटी को हम लोगों ने धक्का पहुचाया, जैसे कि बेटा बात को देखता है कि वो बैकों के चक्कर में इतना फस गया है, आत्मात्या करने तक खड़ा हो गया, तो बेटा विद्नेस में आने के लिए तयार नहीं है, तो देश के अगली ज से जो प्रोडक्ट हमारा तयार होता है, वो सब मल्टिनेशनल कंपनी में जॉब ढूंता है, तो जो पाच परसेंट, दस परसेंट लोग जो धन्दा करना चाहते हैं, जो जॉब क्रिएटर्स है, उनकी फिलिंस को ही आप मार रहे हैं, उसको कौन जिन्दा करेगा, खाली फ इसका व्रुक्ष बन जाएगा, वो इनिशियल स्टेज पर ही उसको आपने काट दिया, तो उसका व्रुक्ष कर पनेगा, तो सब गोवर्मेंट को क्या step लेने चाहिए, इसको लेकिए और गोवर्मेंट को अपनी दरफ से जो नए बिजनसमन आ रहे हैं, उनको एंकरेज कर इसके बावजूत, जिन लोगों ने अगर पास साल, दस साल धंदा किया है, बैंको अपना किस्ता रेगुलर दिया है, अगर इनको कुछ तकलिफ होती है, तो इनको भी मोराटरिम पिरेड और जस्टेशन पिरेड देने की जरूजी है, ऐसा नहीं कि हर एक धंदा, सालों साल अच्छी तरीके से चलेगा, कभी ना कभी उसको प्रॉब्लेम आ सकता है, जब उसको प्रॉब्लेम आता है, तो उस प्रॉब्लेम में उसको साथ देना चाहिए, ना कि उसको मारना है, हम सिक, आदमी जब सिक होता है, तो हम उसको दवादारू देके उसको ठीक कर पाते हैं तो लोन की वज़े से उनके उपर बहुत जादा प्रेशर आ जाते हैं तो वह प्रेशर को रिलीस करने के लिए क्या होना चाहिए उसमें भी तरीका ऐसा हो सकता है कि जो इनिशेल बिजनेस है जैसे आप उनको लोन फंडिंग करते हैं तो हमारे आपर रेट आप इं इंट्रेस में कंसेशन दे दो नहीं तो सब ओर्शन आप देर फंडिंग शुड बी इन फार्म उपिक्विटी और वो जब वो बिजनेस अच्छा चलेगा दो साल चार साल पास साल के बाद तब वो इक्विटी का आपको मिलेगा और सबसे ज्यादा जरूरे प्रोप्राइ उनको भी और रास्ता खुला रखना चाहिए जैसे आपने मैंशन किया कि जे टेर्विस कंप्री बंद होती है लेकिन जो एंप्लॉई होते हैं उनको बहुत ज़्यादा परत पड़ता है तो वही तो मैं बोल रहा हूं कि है ऐसे सिच्वेशन में गवर्मेंट को जैसे आप बैंक हैर कट लेके उनको वापस रिवाइबल प्रफोसर में लाती है जैसे हम आई पीसी में देखते हैं कि हैर कट लेते मेरा कहिना है कि यह हैर कट के बजाए आप 20 परसेंट आप डाट अमांट जो आप पोविजन करते हैर कट का उसका 20 परसेंट आप डाट अमांट यू सेव आज रियाबलेटेशन फंड और यह रियाबलेटेशन फंड आईसे सिक यूनिट को यूज करने के लिए वह भी किसी प्रमोटर के हाथ में मत दीजिए इच उड़ गीवन थो एंचल्टी कोट थूपोट इच्ट इ इन लोगों को वापस खड़ा कर सकते हैं उनके ओपर कड़क क्रिमिनल एक्शन होनी चाहिए बहुत स्ट्रिक्ट किमिल एक्शन होनी चाहिए मेरा उनके लिए यही मेसेज हैं कि आप NPA के लिए कुछ विजन तयार करो एक विजन डॉक्यूमेंट तयार करो और NPA पर रिवाइवल को ध्यान देदो NPA रिकवरी थूर रिवाइवल यू शुड़ गो थूर रिकवरी फार कोर्सिव मेंट्रेश आप रिकवरी मत करो आप उनको खड़े करो उनमें वो तासत देदो कि वो जो बारो किया है वो तो रिपे करेंगे लेकिन आगले दस साल